Hare Krishna, राधे राधे दोस्तों। और मेरे दोस्तों, आप लोग कैसे हो? I hope आप लोग अच्छे ही होंगे। दोस्तों, आज का वीडियो जो है रिक्वेस्टेड है। मेरे एक बहुत प्यारे सब्सक्राइबर और व्यूअर्स हैं, उन्होंने कमेंट किया था कि आप इस dress में इनको हम Panch Dress में इनका singhar करके दिखाइए। तो आज हम इनको पंच Panch Dress में इनका singhar कर रहे हैं। आप आज देखिए इनका singhar उस dress में कैसा लग रहा है। आप देख चुके हैं उस dress में singhar, लेकिन आज फिर वो रिक्वेस्ट था, इसलिए हम वीडियो अपलोड कर रहे हैं। सो आप लोगों के साथ भी शेयर कर रहे हैं, आप लोग भी देखिए इस dress में इनका singhar कैसा लगा। vasu का ही singhar मांगे हैं तो आज हम vasu का ही singhar दिखा रहे हैं दोस्तों कि vasu जी का singhar करके आप दिखाइए, तो हम दिखा रहे हैं। laddu जी का singhar हो चुका, अब हम vasu जी का singhar करने जा रहे हैं। देख लिए मेरे laddu नहा, vasu नहा लिए, नहा कर पैंटी पहन चुके हैं। अब इनको इस dress में हम तैयार करेंगे। ये एक्चुअल पंच Panch Dress नहीं है, ये तीन चार कलर में है, लेकिन उन्होंने पंच dress बोला इस dress को। सो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। देखिए मेरे vasu तैयार हो गए हैं। जी हाँ दोस्तों, अब देखिए हम इनको ये dress पहना रहे हैं। और कुछ रिक्वेस्ट था कि आप आपके तुलसी जी में कैसे छोटे छोटे पौधे निकलते हैं, वो भी आप हमको शेयर करिए। तभी हमारे तो बहुत छोटे छोटे निकल रहे हैं, सो हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। फिर कुछ बड़े हो जाएंगे तो हम आपके साथ और अच्छा से शेयर करेंगे। वो भी हम इस वीडियो को लास्ट में डाले हैं, तो आप वीडियो को स्किप मत करिएगा, आप वीडियो को फुल वॉच करिएगा दोस्तों, क्योंकि वीडियो आप पूरा नहीं देखेंगे तो फिर आपको नहीं पता चलेगा कि इस वीडियो के अंदर हम क्या क्या ऐड किए हैं। देखिए vasu जी dress पहन लिए हैं, अब हम इनको करधन पहनाएंगे vasu को। ऐसे vasu को तो बहुत लोग मतलब सपोर्ट करते हैं, बहुत पसंद करते हैं। Thank you, आप लोगों का दिल से thanks हम बोलते हैं कि vasu को आप लोग इतना पसंद करते हैं। vasu है भी वैसे ही खूबसूरत। अभी हम इनका फेस आपके तरफ करेंगे तो आप आराम से देखिएगा। थोड़ा singhar कर रहे हैं हम तो इनको अपने तरफ घुमा लिए हैं। अब इनको हम नोज पिन लगा देंगे।
अब इनके माउथ के पास हम लगा देंगे दोस्तों। बहुत प्यारे, बहुत क्यूट हैं। मैं आज हम laddu पे भी बिंदी लगा दे रहे हैं, छोटी सी, सुंदर लगेगा। इनके हाथ में जो laddu है उस पर बहुत छोटी सी लगाए हैं, शायद आप लोग वॉच कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं। आज इनको हम ये वाला नेकलेस पहना रहे हैं, आप देखिए। बासु सोना। अच्युतं केशवं krishna दामोदरं राम नारायणं जानकी वल्लभम। कौन कहता है भगवान सजते नहीं, कौन कहता है भगवान सजते नहीं, तुम माया यशोदा के जैसे सजाते नहीं। अच्युतं केशवं krishna दामोदरं राम नारायणं जानकी वल्लभम। कौन कहता है भगवान खाते नहीं, कौन कहता है भगवान खाते नहीं, तुम माया यशोदा के जैसे खिलाते नहीं। दोस्तों देखिए, वो बिंदी अच्छा नहीं लग रहा था, सो हम वो बिंदी हटाकर अब दूसरा बिंदी लगाऊंगी। आज इनके ऊपर वो बिंदी नहीं सूट कर रहा है, शायद इनको नहीं पहनना होगा। अभी हम इनको दूसरा बिंदी लगा के दिखाते हैं। देखिए आज ये बिंदी लगाए हैं, देखिए इस बिंदी में कैसे लग रहे हैं मेरे बासु। आज उनको बिंदी नहीं लगाना होगा, इसलिए नहीं पहन रहे हैं वो बिंदी। तो आज हम दूसरा इनको चेंज कर दिए। जो इनको अच्छा लगे वही पहनिए, क्योंकि हर काम तो इनकी अच्छा इच्छा से होती है, हमारी इच्छा से तो कुछ होती नहीं है। हाँ, जिनका रिक्वेस्ट था उन्होंने अपना नाम नहीं लेने के लिए बोला था, तो हम नाम नहीं ले रहे हैं उनका, नहीं तो हम नाम लेके भी बताते, पर उन्होंने बोला था नाम मत लीजिएगा, तो हम नाम नहीं ले रहे हैं। देखिए देखिए मेरे सोना को, सोना सोना सोना। आज मैं इनका मुकुट निकाली थी दूसरा, पर वो नहीं अच्छा लग रहा है। हम इनके मैचिंग से ही मुकुट दूसरा अब लेकर आऊँगी, वो लगाऊंगी। निकालते हैं कुछ, इनको पहनना होता है कुछ। आज हम मुकुट एक्स्ट्रा नहीं निकाले थे तो आज हमको फिर से जाना पड़ा। देखिए ये मुकुट पहन लिए आराम से, देखे ना। ये लो, जो इनकी इच्छा होगी वही चीज़ पहनेंगे। अब हम इनको Etra Seva करेंगे, सॉरी Etra Seva करें, इत्र लगाएंगे। देखिए अब इत्र इनको लग चुका है। अब हम अपने laddu को भी लगाएंगे इत्र। laddu को भी लेकर हम आते हैं, दिखाते हैं। मेरे laddu भी तैयार हो चुके हैं। सोना laddu आ जाओ बेटा, सोना उनको बंसी दे दूं, फिर मैं अपने laddu जी को भी लेकर आ रही हूँ। laddu आ जाओ सोना। देखिए मेरे laddu भी आ गए। अब इनको भी इत्र लगाएंगे। अच्युतं केशवं krishna दामोदरं राम नारायणं जानकी वल्लभम। देखिए मेरे दोनों लल्ला तैयार हो गए, मेरे सोना बाबू दोनों तैयार हो गए। सोना सोना मेरे सोना, एक मेरे सोना है तो एक मेरे चांदी है। देखिए मेरे दोनों बाबू को कितने अच्छे से तैयार होते हैं मेरे सोना लोग, देख लीजिए। आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आज का वीडियो कैसा रहा, ठीक है ना। टेक केयर। अब चलते हैं puja करने। जी हाँ दोस्तों, मेरा puja हो गया। अब देखिए इनको भोग में चाय है, दूध है, बटर है, ब्रेड है और मिश्री है, माखन है, तरबूज है, पपीता है। ये सभी चीज़ों का हम भोग लगाए हैं। अभी कुछ इनके लिए नाश्ता बनाना है, अभी देखती हूँ। नाश्ते में तो आज हम पराठा बनाएंगे, इनको आलू का भुजिया और पराठा बनाएंगे, वही देंगे नाश्ते में।
अभी इतना भोग लगाए मेरे laddu gopal जी, फिर उसके बाद मैं जा रही हूँ, फिर इनके लिए नाश्ता बनाऊंगी। फिर साढ़े बारह पौने एक बजे हम इनको खाना देते हैं। फिर पाँच बजे हम उनको जगाते हैं, पाँच से साढ़े चार के बीच में हम जगाते हैं। फिर उस समय इनको ठंडा पानी, ठंडा शरबत, लस्सी, मतलब जो भी है, या बिस्किट पानी, ऐसे करके इनको हम भोग लगा देते हैं। फिर इवनिंग में इनको हम छः बजे नाश्ता देंगे। फिर रात में इनको दूध पिलाकर विश्राम के लिए सुला देंगे। जी हाँ दोस्तों, देखिए मेरा puja कुछ इस तरह से होता है। आप लोगों का रिक्वेस्ट है कि मंदिर पे व्यू वीडियो बनाइए, मंदिर के व्यू पर, तो हम ज़रूर बनाएंगे। एक दो दिन में ही हम अपलोड करेंगे। ये देखिए छोटी छोटी तुलसी हमारे गमले में आ रही हैं, आप देख पा रहे होंगे। देखिए जो मंजरी सूख जाती है वो इसके अंदर डाल देने से तुलसी फिर आ जाती है, या जो तुलसी की मंजरी, तुलसी माता की मंजरी होती है, गिरती है, वो भी इसमें अपना अपने आप से आ जाती हैं। हमारी तो इसी तरह से तुलसी माता निकलती रहती हैं, क्योंकि रोज़ इनको हम बोलते हैं आप हरा भरा रहिए, फूलिए फलिए, क्योंकि मुझे अपने ठाकुर जी को भोग लगाना रहता है और आपको हरा भरा रहना ही पड़ेगा। तो माता जी तो हमेशा इसी तरह से रहती हैं। अब देखिए मेरे लल्ला को, मेरे yugal sarkar जी को, मेरे दोनों लल्ला कैसे लग रहे हैं, ज़रूर आप कमेंट करके बताइएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे, Hare Krishna दोस्तों, टेक केयर।